Hi everyone, I am Shweta and welcome back my channel Style corner by Shweta. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ विंटर स्पेशल Night cream. और ये Night cream को बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है। ये Night cream बहुत इफ़ेक्टिव है स्किन के लिए। ये आपकी स्किन को ग्लोइंग एंड क्लियर बनाएगी। ये क्रीम सारे स्किन टाइप वाले लोगों के लिए सूटेबल है। ये आपकी स्किन को बहुत ही अच्छे से मॉइस्चराइज़ करेगी, आपके डेड सेल्स को रिमूव करके आपकी स्किन को ग्लोइंग एंड क्लियर बनाएगी और जितने भी डार्क स्पॉट्स आपकी स्किन पे हो रहे हैं ये उन सबको रिड्यूस करने में भी आपकी हेल्प करेगी। और इसे बनाना बहुत ही ईजी है। तो आज हम जितने भी इंग्रेडिएंट यहाँ यूज़ कर रहे हैं वो हमारे घर में ईजीली अवेलेबल होते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम इसे बनाना सीखते हैं। तो गाइस, इसके लिए सबसे पहले हमें लेना है एलोवेरा जेल। यहाँ पे मैं गुड वाइब्स का एलोवेरा जेल ले रही हूँ। ये बहुत ही नेचुरल होता है, आप कोई सा भी एलोवेरा जेल यूज़ कर सकते हैं। एलोवेरा जेल में होती है नेचुरल प्रॉपर्टीज़ जो कि स्किन को मॉइस्चराइज करती है बहुत ही अच्छे से। ये आपकी स्किन को ग्लोइंग एंड क्लियर बनाती है एंड जितने भी डार्क स्पॉट्स होते हैं उनको रिमूव करने में भी हेल्प करती है। और ये एलोवेरा जेल हमारी क्रीम के लिए हमारा बेस होगा। तो इसके लिए नेक्स्ट हमें चाहिए Kesar. Kesar स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है। ये स्किन को यूथफुल और यंग बनाता है। इसमें जो एंटीबैक्टीरियल और एंटीऑक्सीडेंट होते हैं ये जो डेड सेल्स होते हैं स्किन में उनको भी रिमूव करते हैं, सारी डर्ट को स्किन से निकालता है और ग्लोइंग बनाता है। और विंटर्स में Kesar बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, आपकी स्किन को बहुत ही अच्छे से हाइड्रेट रखता है। इसके बाद Kesar में हमें ऐड करना है टू से थ्री ड्रॉप्स Rose water यानी कि गुलाब जल। गुलाब जल को इसमें ऐड करने के बाद टेन मिनट्स तक इसे ऐसे ही छोड़ देना है, जिससे जो Kesar का पूरा कलर है ये गुलाब जल में आ जाएगा और इसे आप साइड में रख दें। गुलाब जल जो होता है वो स्किन को बहुत ही अच्छे से मॉइस्चराइज़ करता है, स्मूथ बनाता है और ग्लोइंग बनाता है। तो गाइस, नेक्स्ट हमें लेना है यहाँ पे Almond oil यानी कि बादाम तेल। जो बादाम तेल होता है इसमें एंटी एजिंग प्रॉपर्टी होती है जो हमारी स्किन की जितनी भी फाइन लाइन्स है उनको रिमूव करके हमारी स्किन को यंग रखती है। ये हमारी स्किन के सारे डेड सेल्स को रिमूव करती है और स्किन को ग्लोइंग और ब्राइट बनाती है। तो यहाँ पे हमें टू से थ्री ड्रॉप्स इसमें बादाम तेल को ऐड करना है। Almond oil को ब्यूटी सॉल्यूशन के लिए यूज़ में लिया जाता है। इसमें antioxidant and vitamin A, E, D और बी होते हैं जो कि स्किन के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव है। नेक्स्ट हमें यहाँ पे लेना है विटामिन ई के कैप्सूल। हमें चाहिए इवियन ए का एक विटामिन ई कैप्सूल। तो गाइस, जो विटामिन ई का कैप्सूल है आपको किसी भी मेडिकल शॉप पे इजीली अवेलेबल हो जाता है। ये जो डार्क सर्कल्स होते हैं उनको रिमूव करने में काफ़ी हेल्प करता है और जो एक्ने की प्रॉब्लम है उनको भी काफ़ी हद तक ये रिमूव कर देता है। तो जो विटामिन ई कैप्सूल है आपको उसे नीडल की हेल्प से उसका जो ऑयल है वो निकालना है और इसमें ऐड करना है।
एंड then आप एक बार Kesar चेक कर लीजिए कि उसका जो पूरा कलर है वो निकल गया है या नहीं। और और गाइस फिर Kesar और जो Rose water हमने जो मिक्स किया था उसे भी आपको इसमें ऐड करना है। एंड then आप देख सकते हैं कि जो ये एलोवेरा जेल है वो एक क्रीमी टेक्सचर में आ गया है, जेल फॉर्म से क्रीमी टेक्सचर हो गया और आप देख सकते हैं कितनी अच्छी क्रीम बनके तैयार हुई है। और ये क्रीम बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, आपकी स्किन को ग्लोइंग और वाइट बनाएगी। तो इस तरह का आपको इसका टेक्सचर मिलेगा और आपको इसे नाइट में अप्लाई करना है अपनी स्किन पे। और आप इसे एक स्टोर करके भी रख सकते हैं, ये वन मंथ तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एक क्लीन कंटेनर ले लिया है। अब मैं इसे क्रीम को इसमें ट्रांसफ़र करूँगी और फिर मैं इसे फ्रीज़ में रख दूँगी, जिससे ये वन से टू मंथ बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। आप इसे रेगुलर बेस पे अपनी स्किन पे यूज़ कर सकते हैं Night cream की तरह, एक अच्छे मॉइस्चराइज मॉइस्चराइज़र की तरह। तो आप देख सकते हैं मैंने इसमें पूरा ट्रांसफ़र कर लिया है इसे। अब आप इसे फ्रीज़ में थोड़े टाइम के लिए इसे रख दीजिए या फिर आप ऑल टाइम के लिए इसे फ्रीज़ में रख सकते हैं, कोई भी इससे इफ़ेक्ट नहीं होगा। आप चाहें तो इसे बाहर भी रख सकते हैं। अगर आप इसे लंबे टाइम के लिए बना रहे हैं तो मेक श्योर आप इसे फ्रीज़ में रख लें, जिससे वन से टू मंथ बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना मत भूलना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और उसके पास में है बेल आइकन, उसे ज़रूर प्रेस कर देना, जिससे आपको मेरी आने वाली और वीडियो के नोटिफिकेशन मिल सके। और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपके लिए कितना इफेक्टिव रहा। तो अब मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।